Nta Ugc Net यानी Nimi G Net.
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों, रिसर्च के अंदर एक और चीज़ है जो बार-बार हमारे सामने आएगी, वो है हाइपोथीसिस। इसके बारे में हमें पता होना ज़रूरी है क्योंकि ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है रिसर्च के अंदर। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हाइपोथीसिस क्या होती है और हाइपोथीसिस के कितने प्रकार हैं, नल हाइपोथीसिस और अल्टरनेटेड हाइपोथीसिस के बारे में भी हम अच्छे से जानेंगे। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी टेन यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल वीडियोस देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी टेन यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी टेन यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कीजिए।
दोस्तों सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हाइपोथीसिस होती क्या है। देखिए, अगर हम हिंदी में इसका जाने तो ये होता परिकल्पना। परिकल्पना दो शब्दों से मिलकर बनी है, परि तथा कल्पना। अब देखिए, परि का अर्थ होता है चारों ओर तथा कल्पना का अर्थ होता है चिंतन। यानी कि हम किसी चीज़ के बारे में चारों ओर से सोचते हैं तो उसे हम कहते हैं परिकल्पना। अब रिसर्च के अंदर इसका मीनिंग क्या है? इस, इस प्रकार परिकल्पना से तात्पर्य किसी समस्या से संबंधित समस्त समाधान पर विचार करना है। अब देखिए, रिसर्च के अंदर आपको पता है कि हम एक समस्या लेते हैं और उस समस्या के बारे में हम पहले ही अंदाज़ा लगा लेते हैं कि हमारी ये समस्या है तो इसका ये समाधान हो सकता है, ठीक है। और अगर सिंपल भाषा में हम समझें तो अब मान के चलते हैं आप नेट की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो हम पहले से ही संभावना लगा लेते हैं कि जो नेट का एग्ज़ाम है वो इस तरीके से होगा और हमारा जो अब की बार नेट है वो क्वालिफाई हो जाएगा। कई दोस्तों को ऐसा लग रहा कि अब की बार मेरा जे आर एफ क्लियर हो जाएगा और दोस्तों को पता है कि उन, उनको क्या-क्या प्रॉब्लम आएगी, यानी कि पहले से ही हम अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये होने वाला है। और जैसे कि हम किसी भी तरह का एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें हम अंदाज़ा लगा लेते हैं कि मेरे इतने परसेंट मार्क्स आएंगे। तो इस तरह के, इस तरह से किसी भी समस्या या किसी भी चीज़ के बारे में पहले से ही संभावित परिणाम जान लेना वो होता है परिकल्पना कहते हैं, यानी कि पहले से ही कल्पना कर लेना, ठीक है। और यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है, आप अच्छे से इसको पढ़ सकते हो, बहुत अच्छे तरीके से हमने दिया हुआ है। और अगर फिर भी आपको समझ में ना आए तो आप हमसे कमेंट बॉक्स के ज़रिए पूछ सकते हैं।
अब देखते हैं दोस्तों हाइपोथीसिस के अंदर किस तरह के टाइप होते हैं। और यहाँ पे जैसे इन्होंने परिकल्पना की परिभाषा भी दी हुई है, यहाँ पे परिकल्पना की परिभाषा पढ़ सकते हैं। जैसे कर्लिंगर ने दिया है, परिकल्पना को दो या दो से अधिक चरों के मध्य संबंधों का कथन मानते हैं। अब देखिए हर जो थिंकर है उन्होंने अपने तरीके से परिकल्पना को समझाने की कोशिश की है, वो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। और इनमें से कई बार एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे कर्लिंगर से एक बार क्वेश्चन आया था, एंड हट से क्वेश्चन आया था, तो आप इनको अच्छे से एक बार देख लेना। अब हम देखते हैं दोस्तों कि परिकल्पना के प्रकार किस तरह से होते हैं और कौन-कौन से होते हैं। अब देखिए सबसे पहले हमारी आती है साधारण परिकल्पना। अब देखिए साधारण परिकल्पना में क्या होता है, साधारण परिकल्पना से तात्पर्य उस परिकल्पना से है जिसमें चरों की संख्या मात्र दो होती है और इन्हें दो चरों के बीच के संबंध का अध्ययन किया जाता है। देखिए इसके अंदर क्या होता है, ये जैसे नाम से पता चल रहा है ये बिल्कुल सिंपल होती है। इसके अंदर दो चीज़ें होती है और उन्हीं के बीच में हम संबंध स्थापित करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए जैसे यहाँ पे एक उदाहरण दिया है, बच्चों के सीखने में पुरस्कार का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, यानी कि जब बच्चों को पुरस्कार दिया जाता है, प्राइज़ दिया जाता है, तो उनके सीखने में प्रभाव पड़ता है, वो और अच्छे तरीके से सीखते हैं। और यहाँ पे सीखना तथा पुरस्कार दो चर हैं, ठीक है, और जिनके बीच एक विशेष संबंध की चर्चा की गई है। जैसे आइसक्रीम खाने से बच्चा बीमार हो जाता है, यहाँ पे भी हमने दो चीज़ें ली हैं। तो इस तरह की जो हाइपोथेसिस होती है वो सिंपल हाइपोथेसिस होती है। अगली आती है दोस्तों हमारे पास जटिल या कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस। अब इसके अंदर क्या होता है, जटिल परिकल्पना से तात्पर्य उस परिकल्पना से है जिसमें दो से अधिक चरों के बीच आपसी संबंध का अध्ययन किया जाता है। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, दो से अधिक अधिक चर होते हैं, उसके अंदर हम रिलेशन देखने की कोशिश करते हैं। अब देखिए जैसे कि इसने एग्जांपल दिया, आइसक्रीम खाने से बच्चा बीमार हो जाता है और बच्चा स्कूल नहीं जा पाता, यानी कि इसके अंदर आपने देखा कि दो से अधिक है। एक, एक तो देखिए बच्चे ने आइसक्रीम खाई और बीमार हो गया, ठीक है, ये हो गया, ये दो वेरिएबल हो गए इसके अंदर। और फिर क्या हुआ कि बच्चा स्कूल नहीं जा पाया, बच्चा क्या है कि स्कूल नहीं जा पाया। यहाँ पे टोटल कितने हो गए, तीन वेरिएबल हमारे पास हो गए। तो जहाँ पे दो से अधिक चरों की बात की जाए तो उस हाइपोथेसिस को हम क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स हाइपोथेसिस कहते हैं। और अब आते हैं दोस्तों हमारे पास सार्वभौमिक यानी कि यूनिवर्सल हाइपोथेसिस। इस अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, ऐसी परिकल्पना जो हर क्षेत्र और समय में समान रूप से व्याप्त और अर्थात परिकल्पना का स्वरूप एक जैसा हो, यानी कि ऐसी परिकल्पना जो हर समय और हर क्षेत्र में एक जैसी लागू हो, उसे हम क्या कहते हैं, यूनिवर्सल। यूनिवर्सल का जैसे नाम से ही पता है कि जो पूरे वर्ल्ड के ऊपर लागू हो उसे कहते हैं। अब देखिए उदाहरण स्वरूप पुरस्कार देने से सीखने की प्रक्रिया में तेज़ी आती है। अब देखिए, ये कोई भी फील्ड हो, चाहे हमारा टेक्निकल फील्ड हो, चाहे एजुकेशनल फील्ड हो, चाहे कैसा भी फील्ड हो, अगर हम किसी को प्राइज़ देंगे, किसी को प्रोत्साहित करेंगे तो उसमें सीखने की प्रक्रिया होगी वो तेज़ होगी। और ये चाहे आप अमेरिका में कर रहे हो, चाहे इंडिया में कर रहे हो, चाहे कहीं पे भी कर रहे हो, ये हर जगह लागू होगी। तो इसे हम क्या कहते हैं, यूनिवर्सल हाइपोथीसिस कहते हैं, यानी कि ऐसी हाइपोथीसिस जो हर जगह और हर टाइम पे लागू हो। अब देखिए अगली आती है हमारे पास एग्जिस्टिंग हाइपोथेसिस। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इस प्रकार की परिकल्पना यदि सभी व्यक्तियों या परिस्थितियों के लिए नहीं तो कम से कम एक व्यक्ति या परिस्थिति के लिए निश्चित रूप से सही होती है। अब देखिए यूनिवर्सल के अंदर हमने बात की थी कि ऐ-, ऐसी हाइपोथेसिस जो हर जगह हर टाइम पर लागू हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि वो हर जगह और हर व्यक्ति के लिए लागू नहीं होती, वो कुछ व्यक्तियों के लिए लागू हो सकती है। और अब इसमें देखते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल दिया है, सीखने की प्रक्रिया में कक्षा में कम से कम एक बालक ऐसा है जो पुरस्कार की बजाय दंड से सीखता है। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने कहा है कि एक बच्चा ऐसा जो दंड से सीखता है। अब कक्षा के अंदर जैसे मान के चलते हम तीस बच्चे हैं, ठीक है, तो उनमें से तीस के तीस बच्चे ऐसे नहीं है कि जो सभी को मार कुटाई की जाए तब वो सीखे, लेकिन उनके अंदर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो केवल मारने से ही सीखते हैं। जैसे एक बात क-, कही जाती है ना कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, ठीक है, तो कई बच्चे ऐसे होते हैं जब उनको डांटा जाता है, उनको पीटा जाता है, तब वो काम करके लेके आते हैं। तो इस तरह की जो हाइपोथेसिस होते हैं उसे हम कहते हैं एग्जिस्टिंग हाइपोथेसिस कहते हैं। और आगे हम देखते हैं कि आगे किस तरह की होती है। आगे दोस्तों हमारे पास जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट दो हाइपोथेसिस है जिनमें से क्वेश्चन आते हैं वो है हमारे पास नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस, और इन्हें हिंदी में कहते हैं शून्य परिकल्पना और वैकल्पिक परिकल्पना। इनके बारे में अच्छे से पता होना हमें ज़रूरी है। अब देखिए एक चीज़ इसके अंदर हम बताते हैं कि इनके बारे में सबसे पहले प्रोफेसर आर ए फिशर ने बताया था। ये क्वेश्चन एक बार आया था कि नल हाइपोथेसिस और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस किसने दी थी, तो ये हमें पता होना चाहिए। और दूसरी चीज़ इनके अंदर हमें देखना ज़रूरी है कि जो नल हाइपोथेसिस है उसको एच जीरो से डिनोट करते हैं और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एच वन और एच ए से संबोधित किया जाता है। अब इनके बारे में हम पढ़ते हैं कि ये क्या होती है। अब देखिए सबसे पहले हम नल हाइपोथेसिस देखते हैं। शून्य परिकल्पना शोध परिकल्पना के ठीक विपरीत होती है। अब देखिए यहाँ पे जो शोध परिकल्पना है उसे हम वैकल्पिक परिकल्पना या अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस भी कहते हैं। यानी कि यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है कि शून्य परिकल्पना यानी कि नल हाइपोथेसिस शोध परिकल्पना यानी कि अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस के ठीक विपरीत होती है। अब देखिए इसके अंदर थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। इस परिकल्पना के माध्यम से हम चरों के बीच कोई अंतर नहीं होने के संबंध का उल्लेख करते हैं।
इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, नल हाइपोथेसिस के अंदर हमारे पास अगर दो या दो से अधिक चर है तो उनके अंदर हमें कोई भी डिफरेंस नज़र नहीं आता, वो हमें इक्वल नज़र आती है। अब देखिए इसके अंदर हम एग्जाम्पल देखते हैं कि विज्ञान वर्ग के छात्रों की उपलब्धि एवं कला वर्ग के छात्रों की उपलब्धि में कोई अंतर नहीं है। अब देखिए देखिए जैसे एक तो हमारे पास साइंस के स्टूडेंट हैं और दूसरी तरफ अपने पास आर्ट के स्टूडेंट है, ठीक है। तो अब इनके उपलब्धियों में हम देखते हैं कि ये दोनों के दोनों इक्वल है, इनमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो ये क्या होगी दोस्तों, ये हमारी होगी नल हाइपोथेसिस, यानी कि हमें इन दोनों की नॉलेज में कोई डिफरेंस नहीं लगा तो हम क्या कहेंगे कि ये नल हाइपोथेसिस है, ये दोनों इक्वल है। आगे हम देखते हैं दोस्तों वैकल्पिक परिकल्पना। अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, अब ये देखिए दोस्तों, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस शून्य परिकल्पना के विपरीत होती है। अब ये, ये जो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस होती है ये नल हाइपोथेसिस के उल्टी होती है। इसके अंदर क्या होता है, जैसे ऊपर के ही उदाहरण को देखते हैं हम, ये देखिए जैसे ऊपर के ही उदाहरण को देखते हैं हम, इंटरव्यू लेने पर हमें पता चलता है कि विज्ञान वर्ग के छात्रों की उपलब्धि एवं कला वर्ग के छात्रों की उपलब्धि में काफ़ी अंतर है। ये देखिए यहाँ पे नल हाइपोथेसिस में हमने पहले क्या देखा कि एक टेस्ट लेके देखा था, तो उसमें साइंस और आर्ट के जो बच्चे थे उन दोनों के इक्वल इक्वल नंबर आए थे, ठीक है। तो उस बेस पे हमने कहा था कि ये नल हाइपोथेसिस है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। और दूसरी बार हमने क्या किया कि दोनों तरह के साइंस के बच्चों और आर्ट के बच्चे, इन दोनों का हमने इंटरव्यू लिया। इंटरव्यू लेने से हमें पता चला कि जो साइंस के बच्चे हैं वो ज़्यादा इंटेलिजेंट है। तो ये हमारी क्या हो गई, हमारी अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस हो गई, ठीक। हाइपोथेसिस के बाद में हमारे पास जो इम्पोर्टेंट टॉपिक आता है वो है दोस्तों एरर इन रिसर्च। अब एरर इन रिसर्च करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें से कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब रिसर्च के अंदर मुख्य रूप से दो तरह के एरर होते हैं दोस्तों, एक होता है टाइप वन एरर और एक होता है टाइप टू एरर। अब देखिए टाइप वन एरर क्या होता है। In this research if the product is actually good quality but research data show bad quality. अब देखिए इसे हम एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास मिल्क है, ठीक है, और मिल्क आप सभी को पता है ये स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है, पीना हमारे लिए स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन जब रिसर्च की जाए या फिर कहीं पे हम देखें तो अगर रिसर्च हमें ये बताएँ कि जो मिल्क है, दूध पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो उसे हम क्या कहेंगे, वो होगा टाइप वन एरर। यानी कि किसी अच्छी चीज़ को अगर रिसर्च गलत बताए तो उसे हम क्या कहते हैं, टाइप वन एरर कहते हैं, ठीक है, समझ में आ गया आपको। और आगे हम देखते हैं कि टाइप टू एरर क्या होता है। टाइप टू एरर के अंदर क्या होता है, in this research if the product is actually bad quality but research data show this good quality then we say it type two error. अब देखिए इसे भी एक एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, किसी ख़राब प्रोडक्ट को, अगर रिसर्च अच्छी क्वालिटी का बताए तो उसे हम क्या कहते हैं, टाइप टू एरर कहते हैं। अब देखिए टाइप टू एरर के अंदर हम एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे हम मान के चलते हैं कि शराब का एग्जाम्पल लेके चलते हैं। हम सभी को पता है कि शराब पीना स्वास्थ्य के लिए ख़राब है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, लेकिन कई लोग और रिसर्च हमें ये देखने को मिल जाएगी जो कहेगी कि शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, बियर पीना स्वास्थ्य के लिए सेहतमंद है। तो इसमें क्या होता है कि जब हम किसी ख़राब प्रोडक्ट को रिसर्च ये कहे कि ये तो अच्छी क्वालिटी का है तो उसे हम क्या कहेंगे, टाइप टू एरर बोला जाएगा इसे। और इसमें एक और जो क्वेश्चन आता है दोस्तों, ये जो रेड कलर में ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन पेपर में घुमा फिरा के क्वेश्चन देते हैं। अब देखिए type one error happen when we reject a true null hypothesis, यानी कि जब ट्रू नल हाइपोथीसिस को गलत बता दिया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, टाइप वन एरर कहते हैं। अब वही बात है कि जो अच्छा प्रोडक्ट है, अच्छे प्रोडक्ट को जब गलत बता दिया जाता है तो वो क्या होगा, टाइप वन एरर होगा, यानी कि नल हाइपोथीसिस को रिजेक्ट कर दिया जाए तो वो होगा टाइप वन एरर। अब देखिए type two error happen when we fail to reject a false hypothesis, यानी कि जब हम खराब प्रोडक्ट को ख़राब ना कहे तो उसे हम क्या कहेंगे, टाइप टू एरर। ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों हमने टाइप वन और टाइप टू एरर अच्छे से समझाने की कोशिश की है और हाइपोथीसिस भी हमने आपको अच्छे से बताने की कोशिश की है। अगर फिर भी आपका किसी भी तरह का कोई सवाल जवाब है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और दोस्तों हमें आप लोगों से एक शिकायत है कि आप लोग हमारे वीडियो को लाइक नहीं करते। हम इतनी मेहनत से एक वीडियो बनाते हैं, आपके लिए इतनी अच्छी अच्छी जानकारी लेके आते हैं, लेकिन उसके बावजूद आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं करते।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।